दिल्ली के आली बिहार स्थित लाल मंदिर के महंत कमलगिरी महाराज ने राम मंदिर के मुद्दे पर कहा कि कुछ भी हो जाए राम मंदिर वहीं बनेगा। आइए देखते हैं हमारे संवाददाता आशीष कुमार की ये रिपोर्ट।
हमारे साथ जो मंदिर के महंत हैं वो मौजूद हैं, इनसे बातचीत करेंगे, इनसे कुछ मुद्दों पे बातचीत करेंगे कि अब नवरात्रों के सीजन अभी चल रहा है, बाद में कुछ धार्मिक मुद्दे हैं, इन सभी के अलावा राम मंदिर का मुद्दा भी रहेगा, बहुत सारी बातें रहेंगी। तो आइए इनसे जानते हैं। मेरा जो सवाल आपसे अभी है, अभी जो राजनीति जिस तरह से बदल रही है, आप देख रहे हैं देश में 2019 का चुनाव नज़दीक है, क्या लगता है इस बार 2019 के चुनाव में क्या होने वाला है?
जी। जी जी जी। ऐसा है भगवान कि आज तक कोई भी राजनीति का विषय हो, किसी भी प्रकार का, लोग जो है अच्छाइयों की तरफ ना जाके लोगों की बुराइयों को ज्यादा टटोलते हैं, चाहे वो राजनीतिक विषय हो और चाहे वो धार्मिक विषय हो। लोगों की अच्छाइयों को ना देखते हुए बुराइयों की तरफ ज्यादा देखते हैं। तो इसी प्रकार से आज की राजनीति है। अगर कोई व्यक्ति, जैसे कि कहावत कही, कही गई है पुराने गुरु लोगों के अंदर कि जो है घर के अंदर पूत एक बहुत है और कपूत तो सौ बेकार है, तो इसी प्रकार देश में अगर कोई सपूत पैदा हो गया है, देश में कोई सपूत पैदा हो गया है, तो हमारा ध्यान उसके सपूत के जो है अच्छाइयों को देखना चाहिए। अगर हम अच्छाइयों को देखेंगे तो बुराइयां तो अपने आप दूर हो जाएंगी।
ये जो मंदिर है लाल मंदिर, नाम क्यों पड़ा इस मंदिर का लाल मंदिर, और यहाँ जो मंदिर में है किस तरह लोग आते हैं, कितने लोग भीड़ यहाँ जमा होती है?
जी ऐसा है जी, इस मंदिर का नाम असली तो वैसे शिव मंदिर दत्तकुटी था, लेकिन जनता की भावना इस प्रकार से होती है, जन भावना से बढ़िया कोई भावना नहीं है, क्योंकि जब तक हमारे अंदर अंदरूनी भावना नहीं जागेगी, जब तक हम हर विषय में फेल हैं, और अच्छी भावना जागना एक बहुत बढ़िया बात है। तो इसीलिए जो है जनता ने यहाँ सब जो है हमने पूरे मंदिर के अंदर जो है लाल पेंट हुआ करता था और हर चीज से लाल ही रखते थे, तो जनता ने स्वयं इसका नाम लाल मंदिर इसको घोषित किया है।
अच्छा गुरुजी, आपसे मैं एक चीज़ और जानना चाहूँगा कि यहाँ की जो मुख्य समस्याएं हैं, आली विहार एक दक्षिणी दिल्ली का एक इलाका है, गांव है, यहाँ समस्याएं बेसिकली क्या है, क्या यहाँ के नेतागण उस तरह काम कर रहे हैं जिस तरह काम करना चाहिए?
जी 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 ऐसा है, समस्या सबसे प्रथम समस्या तो यहाँ मार्ग की है। आज तक भी हमने देखा ये यूपी गवर्नमेंट की जमीन है सारी। जब यूपी गवर्नमेंट की जमीन है, uttar pradesh में मायावती का राज था और यहाँ भी जो है निगम पार्षद उस समय जो है मायावती की पार्टी से ही था, तो उस समय भी यहाँ की समस्या हल नहीं हो पाई। जबकि जो है यहाँ की समस्या उस समय चाहते तो हल हो सकती थी, यहाँ का मार्ग निकल सकता था, यहाँ पे कोई छोटा मोटा स्कूल बन सकता था, यहाँ पे छोटा मोटा कोई हॉस्पिटल ऐसा चीज बन सकता था, ठीक है। इसके अलावा तो इसीलिए आज तक जब यह काम नहीं हो पाया तो अब क्या आशा रखेंगे?
अच्छा, जब जब मायावती सरकार थी यूपी में, क्या आप लोगों ने उस समय कोशिश की यहाँ की जो सुविधाएँ हैं, जो समस्याएँ हैं, वो लखनऊ तक या फिर मायावती जो मुख्यमंत्री थी यूपी की उन तक पहुँचाने की?
जी। जी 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 जी। हमने ही नहीं, यहाँ की जनता ने भी, हमारे समेत यहाँ की जनता ने भी अथक प्रयास किया, हर तरीके का प्रयास किया, यहाँ से लेके और लखनऊ तक कि यहाँ का रोड की समस्या और यहाँ के हर जो जनता को हर तरीके की हॉस्पिटल की तकलीफ है और या कोई जो है स्कूल की तकलीफ है, इन चीजों को दूर किया जाए।
गुरुजी, दिल्ली सरकार जो है आम आदमी पार्टी की, मनोज सिसोदिया जो कि उप मुख्यमंत्री हैं दिल्ली सरकार में, वो तो कहते हैं कि जो हमने मतलब कि जितनी भी जगह हैं दिल्ली में वहाँ स्कूल बनवा दिया, और वो भी ऐसे स्कूल नहीं, वो स्कूल जो है अब प्राइवेट स्कूलों को टक्कर दे रहे हैं।
जी। जी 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 जी।
इस पे क्या कहें?
जी जी जी। इस पे ये कहेंगे बनवा दिए होंगे, पता नहीं भाई, हमें तो पता नहीं। यहाँ जो है आज की स्थिति यह है, स्कूल क्या और कोई छोटी मोटी डिस्पेंसरी क्या या ऐसा कोई छोटा मोटा मार्ग क्या। अब ये दिल्ली सरकार ने देखो ये यहाँ पे पाइपलाइन गिरवा दी है, एक साल से ऊपर हो गया है, आज तक पाइपलाइन को दबाया नहीं गया, पानी आने की तो बहुत दूर की बात है। और ऊपर से कहते हैं जी हम गंगा जी लाएंगे, तो बताइए गंगा जी कब आएगी? ये हमारे बराबर में एरिगेशन की जमीन है, दिन प्रतिदिन झुग्गियां गिरती जा रही हैं, लोग जो है 150 गज जगह कब्जा करते हैं, उस पर पक्के मकान बना लेते हैं, उसको चार चार पांच पांच लाख रुपए में बेच देते हैं और दिल्ली सरकार उनका मदद कर रही है।
अच्छा, दिल्ली सरकार से यहाँ जो विधायक है अमानतुल्लाह खान, तो वो कभी आप लोगों से मिलने आए या फिर आप लोगों ने यहाँ की जो समस्याएं हैं वो वो पहुँचाने की कोशिश की आप लोगों ने विधायक जी के पास?
जी। हमने विधायक जी से, से कई दफा मिले हैं, जो अमानतुल्लाह खान जी हैं विधायक जी, हम एक दफा नहीं उनसे कई दफा मिले हैं। अब बताइए मंदिर के आगे ही उन लोगों ने लैट्रिन बनवा दी और राष्ट्र ध्वजा के सामने, बिल्कुल राष्ट्र ध्वजा के सामने लैट्रिन का क्या काम है? इस झुग्गी के अंदर कम से कम तीन लैट्रिन पहले से ही मौजूद है, दो लैट्रिन उस साइड में मौजूद है। जब तीन जो है सरकारी लैट्रिन पहले से ही मौजूद है तो आप ये बताइए तीसरी चौथी लैट्रिन का क्या मतलब है? हमने बोला भाई यहाँ लैट्रिन बनेगी तो बवाल हो जाएगा, आप राष्ट्र ध्वज के बिल्कुल बराबर में, मंदिर के बराबर में लैट्रिन बना रहे हो, इसका क्या प्रयोजन है आपका? आप तो यहाँ जो है उर्दंगापना करवाना चाहते हो जनता में आपस में। इसके अलावा अब देखिए 200 मीटर के अंदर में जो है बोर होना चाहिए कम से कम, और 200 मीटर का दायरा नहीं है। एक बोर तो लैट्रिन में करवा दिया, एक बोर जो है यहाँ बराबर में और करवा दिया, और तीसरा बोर हमारे मंदिर में। अब ये बोर बराबर में करवा रहे हैं, हमारे मंदिर का बोर बैठ गया। बताइए आप, जो कि कब कितने साल पुराना बोर है, जब मंदिर का बोर बैठ गया तो ये जनता तो हमारी प्यासी मर जाएगी यहाँ।
अच्छा, मैं एक चीज़ और जानना चाहता हूँ, यहाँ की जो जनता है आली गांव की, आली विहार की, मंदिर के आसपास की, तो आप लोगों ने सामूहिक तौर पर अपनी बात कभी कि अरविंद केजरीवाल जो मुख्यमंत्री हैं दिल्ली सरकार के, और बहुत सारे वादे करते हैं कि दिल्ली में जो है सुख सुविधाएं या फिर जो सुविधाएं हैं मतलब कि वो बहुत अच्छी हो गई हैं, लोग खुश हैं और आने वाले जो मतलब जो चुनाव अब दिल्ली में होंगे उन्हें पूरा भरोसा है कि सातों लोकसभा सीट भी इस बार उन्हें 2019 में मिलेगी और पूरी सीट भी मिलेगी। क्या कहेंगे इस पे, मतलब कि कितना विश्वास लोगों का जगह है मतलब उनके प्रति?
ऐसा है जी, दूर के ढोल बहुत सुहावने लगते हैं, ठीक है, दूर के ढोल बहुत सुहावने लगते हैं। ये तो जब आदमी घर में खुद बजवाता है ना, जब पता चलता है उसको। और जो पहले जो है जनता धोखा खा चुकी है, जिस प्रकार से जनता ने धोखा खा लिया है, एक दफा खा लिया है, क्योंकि आज की जनता उस तरीके की नहीं है। वो सोचते हैं कि चलो भाई एक बार इसे भी देख लो, लेकिन जो देख लिया देख लिया, आपके ऐसा कोई प्रयोजन नहीं है। इन लोगों का जो पत्ता एक दफा साफ ही है। आप समझ
क्या लगता है आपको, अब बीजेपी सरकार के जो है वो साढ़े चार साल बीत चुके हैं, उससे ज्यादा समय हो चुका है, छह से सात महीने का अब समय मुश्किल से बचा है लोकसभा चुनाव 2019 में। तो जिस तरह ये मुद्दा हर एक साल 2019 में मतलब कि जिस तरह ये हर एक पांच साल पे लोकसभा चुनाव में बनाया जाता है, अभी तक राम मंदिर नहीं बन पाया है, सुप्रीम कोर्ट में फैसला जो है वो भी अटका हुआ है, क्या कहेंगे इस पे?
ये राम मंदिर का मामला ऐसा है, इतने बरसों से लटका पड़ा है कि जो है इसको अब कुछ अति से ज्यादा ही हो गया है। तो जब कोई चीज अति से ज्यादा हो जाती है तो उसका एक दिन अंत आता जरूर है। तो आज की ये स्थिति है, ये राम मंदिर तो बनेगा ही और इस सरकार को बनाना ही पड़ेगा। ये सरकार राम मंदिर के ऊपर ही जो है सत्ता के अंदर आई है। जब हम और चीजों के लिए सांसद में सब जगह जो है अध्यादेश लाके पास कर सकते हैं, तो जो है अब कोर्ट कोर्ट कोर्ट, तो क्या इस राम मंदिर के लिए स्पेशल से अध्यादेश लाके इसको क्या नहीं बनवा सकते हैं? हमारा देश इस प्रकार को है, धर्म कोई भी हो, यानी कि अपने अपने धर्मों को मानने वाले हर व्यक्ति अटूट विश्वास रखने वाले हैं। हमारा देश ऐसा है, कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है, एक पूरे विश्व के अंदर पूरी दुनिया में भारतवर्ष ही ऐसा है जो अपने अपने धर्म के ऊपर सब अटूट विश्वास रखते हैं हर तरीके से। तो हमारी यहाँ की जनता जो है राम जी पे बहुत विश्वास रखती है, कृष्ण जी पे बहुत विश्वास रखती है, शंकर जी पे, क्योंकि ये इनके जो है पुरातत्व देवी देवी देवता है ना भाई, शिव और शक्ति ये प्रारूप है, ठीक। तो इसी प्रकार राम मंदिर का मुद्दा ऐसा है, ये तो भाई इसको देखो बनाना ही पड़ेगा।
2019 में आपको क्या लगता है, आप एक धर्मगुरु हैं, आप भी राजनीति को थोड़ी बहुत समझते हैं, तो क्या लगता है इस बार क्या होने वाला है?
ऐसा है, पहली बात तो आपके दिल्ली सरकार के अंदर जो है बीजेपी ही आएगी, फिर से बीजेपी आएगी।
फिर से बीजेपी आ जाएगी।
आपके दिल्ली सरकार में फुल बहुमत से, पूरी बहुमत से बीजेपी आएगी, जो हंड्रेड परसेंट है। कारण इसका यह है क्योंकि दिल्ली की जनता ने सारी पार्टियों को एक एक बार नहीं, कई कई बार देख लिया है। दिल्ली की जनता ने सारी पार्टियों को कई कई बार देख लिया है। अब इसके अलावा बीजे की, बीजेपी के अलावा कोई विकल्प नहीं है। आप किसी भी पार्टी के अंदर देख लीजिए, कोई भी ऐसा वरिष्ठ नेता नहीं है जो इस देश को सही संचालन कर सके और चला सके, देश से विदेश तक।
गुरुजी, महागठबंधन के बारे में क्या कहेंगे? बहुत सारे नेता एकजुट हो रहे हैं और वो ये भी दावा कर रहे हैं कि लोकसभा चुनाव 2019 जैसे ही होगा हम अपना एक नेता चुन लेंगे, प्रधानमंत्री बना लिया जाएगा। इस पे क्या कहेंगे? महागठबंधन जो गोलबंद हो रहा है अभी, जो पार्टियां एक साथ आ रही हैं, उस पर क्या कहेंगे?
भाई ऐसे तो छोटे छोटे एरियो में भी नेता घर घर में कोई भी बना लेता है। गठबंधन बना के किसी के पीछे अगर पड़ रहे हैं हम, तो इसका मतलब हमारे अंदर कोई कमी है। अगर हमारे अंदर कोई कमी नहीं होती तो इतने सारे जने मिलके हम एक, एक ही व्यक्ति के पीछे क्यों पड़ते?
गुरु जी, अभी नवरात्रों का दिन है, आज जो पूजा है माता की, मैं बेसिकली ये जानना चाहता हूँ, आप धर्म गुरु हैं, हमने बहुत सारे मुद्दों पर बातचीत करी, लेकिन जो नवरात्रों के पूजे हैं इसमें किस प्रकार विधि विधान से पूजा लोगों को करनी चाहिए ताकि उनके घर में सुख शांति और समृद्धि जो है वो बनी रहे?
ऐसा है भगवान, माता जी जो है आज शक्ति है, ठीक? और शक्ति का एक ऐसा प्रारूप है हर व्यक्ति के अंदर विराजमान है। शिव और शक्ति, अगर शिव चला गया शरीर में से तो एक शव ही शव रह गया। इसी प्रकार से सारी सृष्टि के अंदर शक्ति का एक ऐसा वास है, कोई भी जानवर हो, कोई भी इंसान हो, कोई भी चीज हो, सबके अंदर पेड़ पौधा हर चीज के अंदर एक शक्ति का वास है। ये जो हम बोल रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, चल रहे हैं, परिश्रम का काम कर रहे हैं, मेहनत से मेहनत का काम कर रहे हैं, किसी भी प्रकार का खोद रहे हैं, सब शक्ति का प्रारूप है हमारे शरीर के अंदर। तो अगर शक्ति व्यक्ति के अंदर नहीं हुई तो समझ जाइए सब कुछ व्यर्थ है, ठीक? तो ये शक्ति है, ये नौ दिन माता जी के शक्ति के प्रारूप के हैं। और जो है शक्ति का प्रारूप बहुत शुद्धिकरण से व्यक्ति को करना चाहिए। और जो है इन चीजों में मादक पदार्थों का बिल्कुल सेवक, सेवन नहीं करना चाहिए। और ना ही जो है जहां तक कोशिश हो व्यक्ति की, कोई किसी की भलाई बुराई से भी दूर रहना चाहिए। ये सब ऐसा विषय है, क्योंकि अगर हम जो है अरे साल के अंदर एक टाइम ऐसा टाइम आता है, वैसे तो दूसरे नवरात्रे भी आते हैं, लेकिन ये विशेष रूप का एक नवरात्रा ऐसा है, मान लो व्यक्ति साल भर शुद्ध नहीं रह सकता तो कम से कम ये नौ दिन ऐसे हैं, इसके अंदर तो व्यक्ति एक ऐसा समय निकाल ले जो आप वचन से, वाणी से, खान से, पीन से, हर चीज से व्यक्ति शुद्ध रह के और जो है देवी देवताओं का पूजन करे।
ये थे लाल मंदिर के महंत श्री कमल गिरी जी, जो कि बता रहे थे कि किस तरह किस प्रकार जो है देश में राजनीति बदल रही है। साथ ही इन्होंने बताया कि नवरात्रों में आप किस प्रकार माता की पूजा करें, किस प्रकार आप पूजा पूजा विधि जो है उसे फॉलो करें ताकि आपके घर में सुख शांति और समृद्धि आए। साथ ही इन्होंने इस एरिया के जो समस्याएं हैं उन पर भी अपने वक्तव्य रखे, अपनी राय रखे।